एक पेशन तो यहां पर ही होया हुआ है यह हालत हुआ है ठीक है एक में रुख जो अभी आप बोलना दख गोई भी बीच में मत बोलना भी प्लीज कोई बीच में नहीं बोलेगा आप लोग का रिस्ट बढ़ गए गाए गाए आप देख सकते हो एसलेशन रूम में किस तरह से पेशन यहां बढ़े हुए है प्लीज आप जितना हो सके इसको शेर करो किस तरह से यहां पे पेशन को रखा गया है और कौन सी कंडिशन में पेशन्ट है जो नंगे पेशन्ट है वो किदर ही मुझे बता हूं सब लाइट चालू करो इतनी गंदी कंडिशन में एसलेशन रूम में पेशन्ट को रखा गया है फिर देखो इस यह बैठ धिए यहां पर रख शीट नहीं है यह पूरा खाना इदर पड़ा हुआ है यह पूरा गाइपर में और यह पूर पूरे अब देख सकते हो किस तरह से लोगों ने करोना पेशन को रखा हुआ है यह साब करोना पेशन्ट है अब यह सब कॉम टोलइड अब देख सकते हो प्ली आप यह सिक्यूरेड यह देखो यह कैस है अपे यहां पर हो आप लोग कितने पुट्ल.. यहां पर छोड़े बच्चे भी और फैमली भी उलाया गया है लिगिन हम लोग कोई रिपोर्ट का कुछ पता ही नहीं किया हो रहा है क्या हो रहा है वाजू में पॉजिव लोग है वही बातरूम में जा रहे हैं उनके वएसे हम लोग ने पॉजिव नहीं हो जावे हम लोग आपका रिपोर्ट आया है ना इनको खाने की फैसिलिटी दी जारी ना कुछ नहीं पॉजिटिव और नेगेटिव लोग सब एक ही रूम में एक ही जगे पे लोग सब्सक्राइब आप कुछ बोलना चाहेंगे सर पांच दिन से यही बैड़े आपको क्यों रखा गया इदर हम लोगों कुरोना के इसके लिए लायत है चेक अप के लिए आये उसके दूसरे दिन हमारी रिपोर्ट गई है अपकल रिपोर्ट नहीं आया हमारी आप कितने दिन से हो यहां पर अंडी मैं एजास खान फांडेशन अल्ला के बंदे फांडेशन से हूँ आप मुझे बता सकते हैं कि आपको यहां पर क्यों रखा गया है हमोई इसके वाजिशन अच्छा कितने दिन से हो अंडी आप यहां पर क्या तारिक एक तारिक आप लाई चालू करो सब्सक्राइब उलब बंगत एक करें आपके रिपोर्ट आई बच्चे बता हुए यह तो अभी आए चीक है आप देख सकते हो यह चोट असा मासुम बच्चा है आपको क्या हुए भाभी मेरे डैडी ओफ हो गयते मैं तुम लोगों इसाब सी यहां पर लेकर आगए अच्छा आपके अच्छा ठीक है आपको कितने दिन से यहां रखा गया है फांस दिन हो गया ठीक है आपका टेस्ट वा रिपोर्ट आई अच्छा आप देख सकते हो एसलेशन रूम में पांच दिन से एक छोटे बच्चे मासुम बच्चे को लेके एक लेडी पड़ी भी है इनका डैडी ड प्रेल से यहां पर है सेवन डेस से इनकी कोई रिपोर्ट नहीं लाई गई है यह 15 दिन का मासुम बच्चा करोना पेशन के साथ आइसलेशन रूम में पड़ा हुआ है आप देख सकते हो कि यह बच्चे को कितना इफक्ट होगा लेकिन इनका कोई रिस्पॉंस नहीं है इस इसमें घूम रहे है यह करोना वारस पेशन का रूम है यह इतने मासुम बच्चे घूम रहे लेकिन यहां के डॉक्टर्स को और नर्स को कोई फरक नहीं पड़ता है आप कुछ कितने दिन से हो भाई आप लोग का पॉटीट आवर्स में रिपोर्ट आ जाएगा ओके है तो साथ लोग करोना पेशन्ट और नगिती पेशन्ट सब एक साथ यह देखो यह हमारा असुलेशन रूम है और वैट शीड एक भी बैड़ पे नहीं है आप देखें